हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे एक पाठ जिसका नाम है अंगों की हड़ताल। हृदय राम की अध्यक्षता में शरीर के अंगों की एक सभा जुटी और सब मिलकर नारे लगाने लगे। अध्यक्षता यानी उसकी अध्यक्ष जो था वो कौन था? हृदय राम। सारे अंग क्या कहे? नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, पेट की गुलामी नहीं करेंगे। हम तो सारा दिन काम करें और पेट राम जी आराम करें। ये सारे अंग कह रहे थे। तो हृदय राम जी बोले जोर से चिल्लाकर, खामोश हो जाइए, आप सब लोग ऐसे ही चिल्लाते रहेंगे तो कोई लाभ नहीं होगा, शांत हो जाइए। आप में से जिसको भी जो शिकायत है, शिकायत यानी जो भी कंप्लेंट है, यानी कि आप कुछ कहना चाहते हैं, जो भी शिकायत है कृपया कर एक एक करके मंच पर आएं और अपनी बात कहें। सबसे पहले कौन आया? हाथ। हाथ ने कहा सबसे पहले आगे आकर, हम हाथ हैं, हम सारा दिन मेहनत करते हैं, बोझा उठाते हैं, मकान बनाते हैं, पत्थर तोड़ते हैं, सुंदर बाग बगीचे लगाकर सारा वातावरण शुद्ध रखते हैं। वातावरण यानी हमारे आसपास का माहौल। अरे नालियां तक तो हम ही खोदते हैं और यह पेट, यह सिर्फ आराम करता है, सिर्फ आराम। हाथ ने क्या कहा? सारा बोझ उठाने का काम हम करते हैं और पेट आराम करता रहता है। तभी पैर ने बोला, वाह भाई वाह, यह भी खूब रही, हम ही तो हैं जो तुम्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। हाथ और पैर का तो जन्म जन्म का नाता है। तभी आंख ने कहा, क्यों अपने मुंह मियां मिट्ठू बन रहे हैं दोनों? हम आंखें अगर तुम्हें सही रास्ता ना दिखाएं तो तुम ठोकर खाकर गिर पड़ो इन ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर। ऊबड़ खाबड़ यानी टेढ़े मेढ़े। सब हड्डी पसली बराबर हो जाए। आंख ने क्या कहा कि अगर हम तुम्हें रास्ता नहीं दिखाएंगे तो तुम तो गिर पड़ोगे, फिर कैसे काम करोगे? दिमाग ने कहा, अरे मैं ही हूं तो असली चीज, यानी दिमाग। सोच समझकर सही समय पर सही काम करने की सलाह देता हूं। सलाह यानी तुमको परामर्श।
अब हृदय राम बोले, और अगर मैं धड़कना बंद कर दूँ तो क्या हो? सब कुछ ढेर हो जाए पल भर में। दांत ने कहा, बत्तीसी दिखाते हुए, बत्तीसी यानी अपने सारे दांत, ही ही ही, अरे हम खाना चबा चबा कर ना खाएँ तो पत्थर की तरह धरा रह जाए पेट में और उसी के बोझ तले तुम्हारी छुट्टी हो जाए। कान ने कहा मंच पर आकर, मैं तो सारे जहान की खबर सुनकर आता हूँ, वरना तुम भला क्या जानो कि आगे कहाँ कब क्या हो रहा है या होगा। तभी सारे अंग इकट्ठे बोले, अरे भाई तो तुम्हें कौन सा हम अपने से अलग मानते हैं? हम सब तो पेट के खिलाफ हैं। खिलाफ यानी उसके अगेंस्ट, यानी उसके खिलाफ काम करना, उसे सबक सिखाना चाहते हैं। वह बहुत आराम तलब हो गया है। आराम तलब का अर्थ होता है आराम करने वाला। पर यह समाचार पेट तक पहुंचाएँ कैसे? तो सारे अंग क्या बोले कि भाई हम तो किसी भी तरह पेट को सबक सिखाना चाहते हैं, पर समाचार कैसे पहुँचे उस तक? कान ने कहा, अरे यह कौन सा मुश्किल काम है, मैंने जो कुछ भी सुना है वह अभी जाकर जीप को बता देता हूँ। उसका तो काम ही है इधर की उधर और उधर की इधर करना। सारे अंग बोले, हाँ यही ठीक रहेगा। कान ने कहा, अरे जीप बहना कहाँ हो, आज तुम्हारे लिए एक ऐसी खबर लाया हूँ कि सुनोगी तो उछल पड़ोगी। जीप बोली, बताओ बताओ। कान बोला, जाकर कह दो अपने बड़े भाई पेट से कि सबने मिलकर उसके खिलाफ साजिश की है। कहते हैं बगावत करेंगे। बगावत यानी उसके खिलाफ जाना, पेट की गुलामी नहीं करेंगे। जीभ दौड़ी दौड़ी पेट के पास जाती है। जीभ, पेट भाई कुछ सुना तुमने? पेट, क्या बात है जीभ बहना, तुम इतनी परेशान क्यों हो, ऐसा क्या सुना है तुमने? जीभ, वह कहते हैं कि हम सारे तो काम करते हैं और पेट राम जी सिर्फ आराम करते हैं। यही नहीं, उनका कहना है कि पेट राम ऊपर से हुक्म भी चलाते हैं। हुक्म यानी आदेश देते हैं। पेट गुस्से से, अच्छा ऐसा कहा उन्होंने, मैं सारे दिन आराम करता हूँ। वह लोग शायद यह नहीं जानते जानते कि मैं ही तो हूँ जो रात दिन काम करता हूँ। रात को जब सब सो जाते हैं तो मैं उस वक्त भी काम में लगा रहता हूँ। ठीक है, देख लूँगा उन सबको। जीभ दौड़ी दौड़ी सबके पास वापस जाती है। जीभ, सुनो सब सुनो, पेट कहता है कि सबको देख लूँगा। शाम को आठ बजे पेट ने आवाज़ लगाई, पेट ने कहा, क्यों भाई, आठ बजने को आए, आज खाना वाना नहीं बनेगा क्या? मेरी तो भूख के मारे जान निकली जा रही है। सारे अंग बोले, हम सब बीमार हैं, हो सके तो तुम अपना बना लो और हमें भी खिला दो। पेट गुस्से से, ठीक है, तुम सब बीमार हो, जाकर आराम करो, मैं भी आराम करने चलता हूँ। पेट के जाते ही सब गप मारने लगते हैं। एक दिन बीता, दो दिन बीते, हाथ पांव ढीले, आंखें अलसाई सी, दिमाग अजीब परेशान, शरीर बेहाल हो गया। आखिर में सब फैसला करते हैं कि चलो पेट के पास ही चला जाए, शायद वो कोई इलाज बताए। आखिर वह सबसे बड़ा भी तो है। सब मिलकर फिर पेट के पास आते हैं। जी पेट भाई, पेट भाई। पेट बोलता है, कौन है, आराम करने दो। सारे अंग कहते हैं, पेट भाई हमसे गलती हो गई, हमें माफ़ कर दो। पेट तो राजा है, क्या अपनी प्रजा को सताएगा? सताएगा मतलब परेशान करेगा। पेट ने कहा, हम सब इस शरीर रूपी मशीन के छोटे छोटे पुर्जे हैं। जैसे एक एक पुर्जा बिगड़ने से मशीन नहीं चलती, वैसे ही यह शरीर नहीं चलता। इसलिए अच्छी तरह जान लो, खाना इस मशीन का पेट्रोल है। इसे ठीक से चलाना होगा, तभी हम मजबूत रहेंगे, यानी ताकतवर बनेंगे। इसे ठीक से चलाने के लिए ताकत चाहिए और वह ताकत मिलती है सहयोग से, संगठन से, एकता से। जाओ मिलकर काम करो और मुझे भी काम करने दो। तो बच्चों, इस कहानी का मौलिक ज्ञान है कि संगठन में ही असली शक्ति है। अगर शरीर का कोई भी अंग काम करना बंद कर दे तो सारे अंग काम करने बंद हो जाएंगे। ये शरीर संगठन से ही चलता है। सारे अंग इकट्ठे होते हैं तभी हम अपनी जीवनचर्या में काम कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी। आप भी संगठन के महत्व को जान गए होंगे, समझ गए होंगे कि संगठन में ही असली शक्ति है। अब आप इसका अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।